मनू अभी तुम कहां परो? ए भगवान, अब कौन सी भाषा में बताऊं तुम्हें? जिस भाषा में समझती हूँ ना, उसी में बताऊं. अरे मैं जेल के गेट के सामने खड़ा हूँ, साड़े दस बजे आई जी साब से अपॉइंटमेंट है, अभी पंदरा मिनिट बाखी है, वैसे तुम अभी कहां पर हो? इस बैंगलोर की ट्राफिक के बारे में तुम उसे जादा जानते हो ना मनू, मैं भी ओन दे वे हूँ. हाँ, ठीक है, ओके. अच्छा, तुमारे भाई का नाम क्या है? सचीदानन सर. हाँ, सचीदानन जिस गुना में कैद है, ऐसे बहुत सरे लोग यहाँ पर कैद हैं. करना टक के हर जेल में ऐसे लोग भरे पड़े हैं. अगर आप इसी चुड़ाना चाहते हो, तो इसके लिए बहुत सरे प्रोसेस फॉलो करने पड़ेंगे. मैं उन सब को छोड़ने के लिए नहीं बोल रहा हूँ, सर. मैं तो बस अपने भाई को छोड़वाना चाहता हूँ. उस आदमी ने तुम्हें पकड़के जेल में नहीं डाला. तुम ऐसे क्यूं बोलते हो, मनू? तो फिर इसकी बाते सुनके लग रहा था कि सब के रिष्टदारों को बुला कर यहीं पर धरना कर दू. सरकार के पास बहुत पैसा है, 90 क्या 900 लोगों को जेल में रख सकते हैं, पर मैं अपने भाई को जेल में नहीं रहने दूँगा. तोड़ा धीरे. सुनो, अब हमें DTP सापसे अपॉंट्मेंट लेना चाहिए. मंगलापुरम जेल वार्डन की रिपोर्ट बहुत फेवरिबल है. ये मैं रेकमेंड करके गवर्मेंट को भेजूँगा. सर, इससे पहले जो यहां बैठते थे, वो DGP भी यही बोलते थे. और फिर जब लिस्ट आएगा, सिर्फ मेरे भाई का नाम नहीं रहेगा. तो फिर गवर्मेंट के साइड से कुछ तो आएगा? मेरे जन्म होने से पहले ही जेल गया था मेरा भाई. इस साल में 24 साल का हो गया हूँ. भाई की डबल लाइफ टाइम सजा भी पूरी हो गए. तो इस बार क्या प्रॉब्लम है, सर? वेल, आप लोग हो मिनिस्टर से मिलकर एक कम्प्लेंट दे दीजे. हलो? का हो तुम? जल दियाओ. यह फाइल दे देना. आजाओ. गुद इवनिंग, अंकल. गुद इवनिंग. ओहो, इस बार पप्पो को भी मिलवाने लाए हो. बस पहचान नहीं करवाना चाहा था. इसे भी तो पता चले कि दुनिया किस रंग की है. तुम्हारी बात से ही पता चल गया कि का नहीं होने वाला है. भैट जाओ. यह रिक्वेस्ट लेटर है. अंकल, अगर आप एक बार कह देंगे, तो मिनिस्टर साब आपकी बात को टालेंगे नहीं. वो मेरी भी उतनी ही सुनता है. जितना तुम्हारी सुनेगा. मिनिस्टर थोड़ी रिष्टदार है. अब फाइल म इसको बाहर छोड़ना खातरनाक है. अब सिर्फ एक ही आदमी तुम्हारी साहता कर सकता है. एडविन मोजिस. यह लो. इस नंबर पे बात कर लेना. गुड मॉर्निंग साहिब. सर यह सेंटर से सचिदा नंद के लिए लेटर आया है. मुझे ग्राउंड में थोड़ा काम है. उसके बाद आके मिलने के लिए कोई. ओके सर. श्या. क्या है? मैंने क्या किया है भाई? मुझे क्यूं मार रहे हो? आखिर मुझे से गल्ती क्या होई? तो तुने कुछ नहीं किया बेटा? सुर कहीं के. हल्वा समझा है? हुआ है. हुआ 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 है इदर आ, मुझे से पाँगा. याँ! सूर कहीं कर तू और मैं हम दोनों यहां पर सजा काटने आये हैं अगर तुने दुबारा इसके उपर हाथ उठाया तो तुझे काट के फेक दूंबा सूर कहीं के वट हैपन्ट सची क्या मैंटर चल रहा है हुम् ये लो तुमारे भाई की चिठ्थी मेरे प्यारे भाई इस बार एक गुड निउस है आपका रिलीजिंग और मिनिश्टर ने साइन कर दिया है मुझे पूरा यकीन ता भाई कि एक नाएक दिन आपको इंसाफ जरूर मिलेगा और देखिए सिर्फ मैं ही नहीं पूरा घर बहुत खुश है आपके आने की खुशी धूम धाम से मनाई जाएगी बाकी सब मिलकर बात करेंगे इस स्वधंत्रता दिवस मैं जेल के भार आपका वेट करूँगा अपना ख्याल रखिए आपका छोटा भाई मनोग अगर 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 कि फोटो मत खिच्वाओं वरना मोहरत निकल जाएगा मंडप में नहीं पहुच पाएंगे तू ऐसे खुश हो रहा है जैसे शादी ते सु ennate के सारे लोग तो परलोग जा चुके hai non नहीं तो किसी दोस्त की पोती सी तेरी शादी करवा देता महें आप क्यू मेरे पोते की शादी कराना चाहने हो अभी तो यह अपनी नहीं मा कि आने की हुछ्शी में है पापा मेक अप नहीं करवाएंगे क्या नहीं बेटा त आके फिर मिल जा हमको तेरी यादे अनुमोल, बाते अनुमोल सुनना चाहों फिर भग बोल खाब हमने जो संग तेरी देखी भाईया खाब वह पूरे करो बहुत हुआ ये चिर्ठी का नाता आ रहे हो वापस ये वादा करो तु ही सबसे त्यारा है मेरा दुलारा है रूठो ना कुछ तो कहो दिल मेरा धड़के है बस तेरे संग से ही ऐसे ही संग संग हो तु ही सबसे त्यारा है मेरा दुलारा है रूठो ना कुछ तो कहो दिल मेरा धड़के है बस तेरे संग से ही ऐसे ही संग संगा हो सोने के तार का पेंज राए चमक इसकी तुम ही तुम मौसम ऐसे ही बदलता रहेगा जान लो ओ जान लो जुम उठा दिन मेरा संग तेरे जिने का बदला ढंग मेरे पास बुलाती है कोई मिठी दुन ये सुन तो लो हाँ सुन तो लो चटा अंधे रहे खुछियों का पहरा है साथ भूं चला और तुम दो हो धड़का है दिल नजर ना लग जाए धड़का ने दिल किसवसों कहा है जाले धर जारा भिष्णू कहां ले जा रहे हो तो चोड़ इसको यह मेरा बेटा तू कौन होती मुझे रोपने वाली मुझे गुंडा साबित का दिया मुझे बागल खाले बेच के मुझे डिवर्स ले लिया और अब शादी करके मसे ले रही है मैं तुझे जिल्दाने चाल का मार तुंगा मैं तुझे अधो कि देनी विश्तन जादी एसे कगे इसवाब नहीं रहा楽िन渍ाधाध है परिकर यह इतना मार खुन रहा है पीर रोग यह नहीं रहा है कुछ समझ मोह नहीं आ characterization इसने मलम लगाया होगा से ले लगनी रहे हैं यह मार इसके लिए कुछ नहीं है अपनी माँ के पहले पति को मार कर अंदर अया है आई रहा दल इंदर मारने का फाइदा ही नहीं है श्रीदि जलना है आंशाहँ आख दियाना है तो फिर खड़ा क्यू है क्या भाई मैंने सुना कि तुमने किसी का खून किया है किसी और का गुना अपने सर पे ले लिया है है ना नहीं मैंने ही खून किया है हाँ तुही सबसे त्यारा है मेरा दुलारा है रूठो ना कुछ तो कहो दिल मेरा धड़के है बस तेरे संग से ही ऐसे ही संग संग रहो तुही सबसे त्यारा है मेरा दुलारा है रूठो ना कुछ तो कहो दिल मेरा धड़के है बस तेरे संग से ही ऐसे ही संग संग रहो कि खान और घनी को वाड़न पकड़ कर ले गया है मैं मालेता हूं सब कुछ मैंने किया है इतनों दुष्ट है तेरी तरी हिमत तेरे गाम के पीछ में आता है कि उनी मुवरी तो ऱुष्ट है नहिता है कि अप्राइब पस्टेट कुछे ऩलजीज जरुए कि अबिए। कि अबिए थाथ कि सुने के सुने कुछे अप्राइब दुब से कुछे अप्राइब दुटमें अप्राइब तूड जाओ लुफ। तजी जुदिन हम झा सुष्टर अजुड़िए घ्टनांध इन दो कर दो लिए आथिज पस्प्राइब इस्व प्राइब का फ्याभ रंद सब्टरा इप्टे रञ्ट में इस चटम जार इबुड़िए इस सथे अजू अनादन अजुड़ अधे रंद इन प्राम इन अद पार प्राइडा सकति जुछ प्रभवारी विपारी प्रभवाट कर दो वादी प्रभवारी है झाल झाल किता पड़ रहा है किता पड़ रहा है लाइट नहीं चालू कर सकता अन्धेरा काभू है पता ही नहीं चला अरे सच्चिदानन को अंधेरे में भी दिखाई देता है केरियोन हम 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 प्केल्चल के लाना हुष मेरा भाई कितना सुन्दर है कैसे कोई इतने दिन तक इसे जेल में बंद रख सकता है आव अरे आपको बता है पावर शो और प्रिजन ब्रेक जैसी अमेरिकन टीवी सीरीज है उसमें जो स्टोरी चलती है वो बिलकुल आपके जिन्दगी की स्टोरी से मैच करती है अगर इस बार भी आपको नहीं छोड़ते ना तो मैं भी वैसा ही कुछ करता आईए बैठिये मैंने आपसे कहा था ना आप जब भी घर वापस आएंगे आपका धूमधाम से स्वागत करेंगे आपके आने के बाद ही विश्णुबाई शादी करेंगे लड़की भी उनके अब आप आगे हैं तो शादी भी हो जाएगे सची भाई परेकर हां पहते है कि अधान है यह नहीं तो पहले ही बोला था भाई अपन को देखते ही पैचान लेंगे कैसे नहीं पैचानते हम तिनों साथ आया इसलिए पैचाने यह आई मैं यह यह है परिकर खान गणी हम सब लोग एक साथ बाल-सुदार ग्रह में थे में चोटा भाई मनू है हलो यह मुझे लेने के लिए सच्छी भाई एक मिनिट हाँ अभी आया है अभी क्या आप अपने घर रहने के लिए जाएंगे और कहां जाओंगा मैं सच्छी भाई अपन के वास्ते एक काम आया है कहां पर बैंगलोर में मांजे आपन के लिए बहुत अच्छा ओफर आया भाई मंबाई का कोई ड्रग डिलर है नाम है एडविन मोझेस बैंगलोर में ड्रग की डिलिंग वही करता है करोडों का दंदा है अपना भी फाइदा होगा फिफ्टी फिफ्टी मैं अभी अभी तो बाहर निकलाओ तुम सम मिलकर मुझे दुबारा अंदर भिजना चाहते हो ज्यादा दिन की बात नहीं है थोड़ा पैसा कमाने के बाद आपन धंदा छोड़ देंगे हां पैसा अपन किसी दूसरे देश में इन्वेस्ट कर देंगे फिर वहीं सेट हो जाएंगे हां जैसे विजे मालिया चोक्सी न बिना ठीक से सोचे समझे गलत रास्ता मत चुल लेना मैं कॉल करूंगा हेलो वो मना करके निकल गया लेकिन उसे कैसे रास्ते पे लाना है मैं अच्छी तरह से जानता हूं आओ भाईया ये बैग भाईया ये मुझ्जदो अरे आओ चलो चलो कोई जो चलो आओ ना कैसे हो भाया विष्णु तक्स बेटा हाँ जो हुआ सो हुआ आया है घर पेशे अर दिल की बगियां में डर की नहीं है खर मेरे आस पास रहना ओ सुने मेरी मैना ओ तेरे देना सुनी सुनी मेरी है मुडे तुझे देखे विना नहीं होती मेरी भोर आऊँ खीची चली जो तुखीचे मेरी डोर मन्नु काही को करता है बात यूँगी मोर मैं तेरी तु मेरा चारो और हिशा हाँ जो हुआ सो हुआ आया है घर पेशे अर दिल की बगियां में डर की नहीं है हाँ ऐसे ना इतना खुद को समझाओ उल्टी बातों से दिल को रादड़ पाओ जा इन होटों पे अटकी कब से नाजर मेरी आजारे पास आजा कर देना कोई जतन तुझे देखे बिना नहीं होती मेरी भोर आउं खीची चली जो तुखीचे मेरी डोर मन्नु काहे को करता है पाति यू ही मोई मैं तेरी तु मेरा चारो ही शार इन आखो की भाषा ये आखे ही संझे तरस्ति निगाहे बस तुझ को ही धुड़े आय दीवाने है सदिओं से हम तेरे आजारे हां कहते मिलके रहेंगे सजन तुझे देखे बिना दिल लगता ही नहीं सब कुछ है यहीं बस तेरी कमी एक पल भी जाती है जो तू कही हो दिल धड़के है जोरों से करता है शोर भाईया आराम केजिए मैं महमानों को छोड़के आता हूं अब भाईया जाएं कहां चले गए सची भाई क्या हूआ भाई कमरे में नहीं है क्या मैं कमरे में अभी तो बेचारा आया है सोने तो न मिल लेना क्या बोल रहे है यह भगमान हम पाल पता है जो इस्वक्त अपने कमरे में नहीं जला जा अगर वो ऐसा है तो उसके उपर हमें सक्त नजर रखनी होगी बेचारा अलग दुनिया से छूट कर आया है ना देखने में आया है कि ऐसे लोग ही आत्मात्या करते हैं ओहो भाई बहन दोनों एक ही जैसे हैं वो भी ऐसा ही नाटक करती थी मैं तो बोल रहा हूं कि देखने मे आवाज आ रही है यहां सो रहे हैं भाईया मैं है वनो वनो भाईया यह क्या भाई यह भी कोई सोने के जगह है वहां लेटकर मैं सो नहीं बारा था मेरे आदत नहीं रही ना अच्छा भाईया उठिये थैंक यू फो कमिंग डॉक्टर हालो डॉक्टर सुदाकर रेड़ी हालो और यह इनकी वाई नमस्ते भाईया सुनो ना भाईया मैं राजनी भाईया यह मेरी दीदी पलग हाँ नमस्ते मैं का पापा हूं कल्यान कुमार यह मेरी दीदी का बेटा प्पु नमस्ते आप लोग सब यहीं रहत क्या ओ सौरी शादी में आया होंगे मैं भी शादी में आया हूं ठीक है फिर मैं चलता हूं ओके बड़े भाईया क्यारियों मैंने सब्हाल थी यह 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 उसा क्यों बोल रहे थे वह क्या है ना भाई कुछ दिन से बाहर रह रह थे इसी वज़ह से सची भाई हां भाया हां आप रेडी होए या नहीं हां सची दनन दर्वाजा खोल अब आपको इतना पसीना क्यों आ रहा है अंदर अंदर बहुत गर्मी हो रही जुट बोल रहा है एसी वाले रूम में फिर तुम्हारा एसी खराब हो गया होगा है भाया चलिए ना पिताजी कबसे पूछ रहे हैं आप लोग जाओ मैं कुछ देर बाद आजाओंगा साथ में क्या प्रॉब्लम है भीड कम हो जाएगी तो अरम से आजाओंगा अब यह क्या बक्वास कर रहा है भीड कम होगी तो क्या कच्छरा साब करने आएगा भाया यह भीड देखके आप इतनी ट अब यू यह लड़की का बाप है प्रताप यहां का डिजी पी है यार वेलकम सर प्लीज कम मोहन जी विष्ण को फादर नाइस मीटिंग यू सर इस इस माई सन सचिदनाथ और ही इस माई अंकल विजय कुमार है यह प्लीज कम यह प्लीज अब यह प्लीज पानी पील आपकी परमिशन चाहिए मैं अब ही आजाओंगा जल्दी जाओ आठीक है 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 हलो सर एक गिलास पानी पी सकते हैं ओके सर पानी पीने के लिए भी दुसरों से टेस्ट करवा के पीते कितना क्या पालतों का नाटा के सर एक मिनिट सर मुझे गिलास पानी पीना है सर मेरे को सर बोल रहे है क्या है लगता है अच्छे दिन आ गए येलो सर पीलो ना एक गिलास और चाहिए लीजिए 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 मुझे अभी कि अभी लगु शंका के लिए जाना होगा कबसे पानी पी रहा है तो निकालना ही पड़ेगा उदर सामने टॉलेट है जा जल्दी ये जेल से आने के बाद हर काम के लिए परमीशन मांगता है हाा कि जेइल ने तो इसे बिगाड के रख दिया है ह। पूल कुछ लुट कि हमेशा भाई साथ भाई है कि खुश्च भाई आपी जाओ मैं जाओ अरे चाहूना अब मैं जा आगे जाना तो निखाल के आशिर्वाद्टू दो कि यह लुट वह लं यह लुट को भुटू तो पुलिस में तो नहीं है लेकिन पुलिस वारों से बहुती अच्छी जमती है उनकी ऐसा कह सकती हो एक मिठा अहां बेटी बोलो पापा मैंने उस ओफिसर को देखा पूरा हौल तो अफिसर से भरा बड़ा है तुम कि इस ओफिसर की बात कर रही हो बेटी अरे जिसने मुझे पहले बचाया था वो कमांडो ग्रूप वाला ओफिसर उसे तुमने कहां पर देखा यहीं पर वो व अच्छा पापा मैं चलती हूं ठीक है चलती चलो अरे कहां रही थी तुम इदर आओ सची यह आवास कहां से आ रही है गराज में से आवाज आ रही है सर लगता है गैरेज में कोई है शेटर का ताला तोड़के अंदर गया है चाभी तो मेरे पास है अधार से सुनिए लगता है वो सेफ तोड़ रहा है अन्यां कोई सेफ लेकर आया होगा ना सर क्या मतलब मैंने इंग्लिस पिच्चर में इसा बहुत देखा है सर साब लगता है कोई कार्चोर है अगर कार्चोर होता तो कोई और कार्चोराता बंकार से क्या कर रहा इसे पता नहीं होगा ना बहार निकल की न उसको एक रैप्टम मारते ना कौन है नीचे संभाल किया उसके हाथ में हतोड़ाई शायद चल बहार निकल भाईया आप इस वक्त यहां क्या कर रहे हैं मैंने सोचा थोड़ा कारी ठीक कर देता हूं अब अंधेरे में कौन कार बनाता है बेटा नीचे जाते वक्त तो जाला था अंधेरा काभ हुआ पता ही नहीं चला ठीक है मैं समझ गया चलो अब यहां से मैंने सोचा कि कार मन्नु ले जाओ इसे कम रेब चलो भाईया यह यह अब सब्सक्राइब सब्सक्राइब अब इस सचीदानन से मैं पहले भी मिल चुकी हूं मैंने तुम्हें पहले बताया था ना जब मैं उटी में पढ़ती थी एक टेरिस ग्रूप में मुझे अगवा कर लिया था तो फिर एक कमांडो आपरेशन में पुलिस ने मुझे बचाया था उस कमांडो ग्रूप में सचीदानन भी थे ऐसा तो होई नहीं सकता लगता है त अची भाई तो जेल में थे वो भी पूरे 24 साल है जो पहले आया वो पहले कहाएगा जो बाद में पीचे खड़ा रहाएगा चलो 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 क्या बात है यह लोग बाहर जाके पढ़के आते ना वहां पे ऊच नीज बिलकुल नहीं देखी जाती इसलिए लोग बाहर जाते है सोशिलिजम हाई है आपन पता नहीं यह सोशिलिजम कब सिखेंगे यहां प्लाइन में क्यों खड़े हो अग्या पीकाडने आप अंदर चलो क्या हुआ चुड़ो आप नौकरों के साथ लाइन लगा के क्यों खा रहे हैं यहां बैठिए आपकलों कि बाष छूवर्णे खाव ग जो कर दो क्या कर दो的 खार यहां गाल खॉआ बाष असवर्ण इसका यह कहना है कि आपने किसी टेरिरिस्ट मिशन पर इसकी जान बचाई है मुझे बचाने के लिए तो मन्नु आया मैं किसी को कैसे बचा सकता हूँ वही तो क्या हूँ बचाने के लिए मेरा हूँ क्या हूँ एसे आचानक क्यों उड़ गए हूँ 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 वंदना मुझे बचाते वक भी नहीं लगी थी क्यों बहिया मैं जूट बोल रही हूं इन्हें बता दो यह जूट नहीं बोल रही वो मही था मुझे अंध्यरे में दिखाई देता है ये बात जेलर को पता लग गई थी इसलिए वो हर दिन मेरा इस्तिमाल करने लग गया हर रात को वो लोह कहीं न कहीं मुझे ट्रेनिंग पे ले जाया करते थे मेरी साथ ट्रेनिनंग में बहुत सारे कैदी थे और बहुत सारे कटिन मिशन्स पर हम लोग साथ में गए उन्ही सब कटिन मिशन्स की तरह वो मिशन भी था अंदर सभी के पास हत्यार थे लेकिन मैं नहीं था ऐसे होता था वो आपरेशन जा मिलें पी जन्ही पीर कारण में पीर थे पादर में थे क्वी कुह सारे है लुष में गवाशन था बुष में थाप्अज encouraged कि अच्पा जय को रादर सु संटिये कह अए क्यों के आप कि कौिश झाल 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 अबस्त फिर कार कार अप्टार कि अबस्ता से लावां अबस्ता है एंच ईजिएे मॉझ लॉब डोप अने में पोते हुद सबस्सक्राइब है अगर वया हैं अग्थ अग्योर अब तया अग्योर अग्योर कई बार मिशन से काफी लोग जिन्दा वापस नहीं आपाते थे जेलर लिख देता था कि वो लोग फरार हो गये फिर किसी की लाज ढूंड के उन्हें हमलों का नाम देता था ऐसा ही खेल जेल के अंदर बहुत दिनों तक चलता रहा कोई नहीं पूछता था वैसे भी मुझ्रीमों की बाहर समाज में जरूरत भी क्या है इसलिए कोई ध्यान भी नहीं देता था ऐसे ही मेरे कितने साल इसी तरीके से बीट कर ट्रेनिंग लेते रहते आदत सी हो गई इसकांटर्स इतने दिनों तक इस काम के लिए अंदर रखे थे भाईया को बोल रहा था इंटेलिजेंस रिपोर्ट इन सब की तुर देखो भाभी इए रिपोर्ट आपको आपको तक दोडिके लिए भी आपको और प्रेस अंदर रखे थे से बापको तोड्यों आपको अटी आपको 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 अगरे है आपको इस बात को मामूली नहीं समझे तो समझना चाहिए सर इस ग्राफ को एक वर्निंग समझी एडविन मोजिस की तरफ से एडविन मोजिस मेभी उसके किये हुए हर एक क्राइम स्पोर्ट पर ऐसे ही निशान पाए जाते हैं सर सोरी विदांता सिट डाउन हां बोले पेटी पापा जेल में आप लोग कैदियों को मरने के लिए मिशन पर भेज़ते हैं क्या आखिर तुम्हें ऐसी बगवास बाते कहां से सुन लेती हो विदांता मैंने तुमसे कहा था वो आदमी ठीक नहीं है सुरी सर आखिर कौन है ये और कौन होगा सची दादन ओ सर के सनी लॉक अ बिग ब्रदर मैंने उसकी पूरी कुंडली निका लिया सर बहुत ही ओबीडियंट है वेल बिहेवड जेल में इतने सालों में कोई कंप्लेन भी नहीं आई इन फाक्ट ही जितने भी कमांडों है सर उसकी स्किल उनसे बेटर है हमारे बहुत सारे risky operations में उसकी मदद ली गई है that's why पूरी सजा हो जाने के बावजूद उससे release नहीं किया गया सर और फिर उसके younger brother ने higher influence लगा है इसलिए उससे छोड़ना पड़ा वो बात तो ठीक है अगर उसने ये बाते बाहर बता दी तो डिपार्टमेंट की image का क्या होगा वो बाहर नहीं बताएगा सर फिर वंदना को कैसे पता चला वो तो I don't know सर वैसे उसने आपकी बेटी को बचाया भी है इसलिए शायद आपकी बेटी उसे भूल नहीं पाई हो with your permission सर I'll talk to him मैं आपको जुबान देता हूँ कि वो कोई भी information leak नहीं करेगा Good morning sir Morning बैठो ने ने मैं खड़ा है ठीक हो हमारी बात मानने के लिए तुम जेल में थोड़ी न बंदो बैट जो मुंबई से यहां आके मुझे तीन साल हो गए इसके पहले मैं दिल्ली में था वहाँ एंकाउंटर में कुछ टूरिस्ट क्रिमिनल्स को मारने की वज़ा से मैं निताओं की नजर में आ गया था तो बस दे ट्रांसफर्ड मी What would you like to have sir? ड्रग माफिया को फिनिश करने के लिए मुझे यहां पोस्ट किया गया है तीन साल में मुझे पूरे शेहर को क्लीन करना है ड्रग ट्राफिकिंग में आज तक मैंने किसी वारेस्ट नहीं किया और जेल में भी नहीं भेजा एंकाउंटर में सब को मार डाला इसी को लेकर हर डिपार्टमेंट में मेरे खिलाफ बहुत सारी कंप्लेंस चल रही है बड़ा जस्ट डूंट केर नाओ मैं प्रॉब्लम इस सम्थिंग एल्स ड्रग माफिया स्ट्रॉंगली वापस आ गये है और इन्हें जो कंट्रोल करता है वो है एक एडविन मोजस उसको आज तक किसी ने नहीं दिखा और उसके लिए काम करने वाले गुंडे, क्रिमिनल्स जस्ट नॉमल पीपल उन्हें ट्रैप करके अपना काम निकालता है जब वो पकड़े जाते हैं तब उन्हें पता चलता है कि वो ड्रक्स का दंदा कर रहे थे तुम सोच रहे होगे कि ये सब मैं सच्छिदानंद को क्यों बता रहा हूँ हाँ विकॉज एडविन मोजस को खत्म करने के लिए मुझे सच्छिदानंद के हेल्प की जरूरत है कुछ दिन पहले एडविन मोजस का एक कंटेनर में सो गया उसमें ड्रक्स भरा हुआ है ये काम किस ने किया ये जानने के लिए उसने क्रिमिनल्स बुलाए है सारे के सारे ट्रेन क्रिमिनल्स हैं इसी लिए हमें तुम्हारी हेल्प चाहिए 24 साल तुमने जेल में बिताए हैं सची दान्द इस सिटी में जितने भी क्रिमिनल्स हैं उन्हें अच्छी तरह जानते होगे तुम्हारे कनेक्शन्स को यूज करके शेहर में कौन उसके लिए काम करता है ये जानना आसान होगा जेल में रहते हुए भी तुमने डिपार्टमेंट की बहुत मदद की है इसलिए तुमसे पूछ रहा हूँ सर आपने जैसे पहले कहा अभी मैं जेल में तो नहीं हो न तो पोलिस की बात क्यों मानू भला अभी तक मैंने अपनी सारी जिंदगी जेल में बिताई है और उस जिंदगी के बारे मैं अभी याद भी नहीं करना चाहता आगे की जिंदगी अपने परिवार के साथ बिताना चाहता हूं सर महर्बानी करके मुझे दुबारा इस काम के लिए मत बुलाइए और ये काम मेरा तो है यह नहीं ओके ओके मैंने तो बस रिक्वेस्ट किया था इस बात को यहीं भूल जाओ सचिदानंद सर सचिदानंद सर जिस मामले को याद नहीं करना चाते हो उसे अपनी जुबान पर कभी मत लाना जेल में तुम्हारे साथ क्या क्या हुआ ये बाहर किसी को मत बताना क्योंकि अगर बताओगे तो पुलिस तुम्हें जेल में फिर से डाल देगी और फिर तुम बाहर की दुनिया कभी नहीं देख पाओगे जानता हो सर कर देए, ये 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 बढ़ने के लिए प्राइट व्ही बेश्वाइब नार्कॉटिक्स और ड्रुक्स प्रिवेंटिव स्पेशल ओफिसर, ये गणलोर जिल में बंद क्रिमिल्स की जानकारी के लिए, मैंने बंद की अचिदानन्द को मिलने के लिए था, ये आप तेरे इन जूतों पे पेंट कैसे लगा पता नहीं लग गया होगा आप भी कहां कहां ध्यान देते हैं उस पर मैं ध्यान नहीं दे रहा हूं वो पुलिस वाला दे रहा था मैंने देख लिया देख लिया आप अरे नहीं मैं से देखने नहीं हो आप अकेले थे ना तो सुचा थोड़ा बात करेंगे इसमें क्या है मेरे लिए जैसे ऑपरेशन किया गया था और कहां कहां पुलिस आपको ले गई थी कौन पुलिस मुझे अभी कुछ अशियाद नहीं है पिताजी मुझे ढूंड रहे हो के चलना चाहिए भाया भाया एक मिनट मैं कबसे आपको ढूंड रही हूं मैंने आपके बार में प्रोफेसर से बात की कैदियों के साथ जो मिस्यूज होता है उसकी खिलाफ हम केस फाइल करेंगे अले सब लोग एक ही र बारे में उसकी भी यही रहा है दो मिर्ट रुख जाई हम लोग बैठ कर बाते करते हैं मुझे अब ही टॉयलेट जाना है आने के बाद करूंगा कोई बात नहीं मैं यहाँ वेट करोगी वेट मत करो मुझे टॉयलेट में थोड़ा टाइम लगता है कितना टाइम लगेगा मैं वेट करूंगी सुनो मैं बाहर जा रही हूं तुम भी चलोगी नहीं मुझे बड़े भाहिया से थोड़ी डीटेल्स कलेक्ट करने हैं आप जाईए बाई बाई अरे भाहिया यहाँ पर पैदल कहां जा रहे है हलो मैं बस पास में जा रहा था आप यहीं रुकिये मैं कार पार करके आती हूं हाँ हाँ मैं यहीं वेट करता हूं करता हूं हाँ क्या बखवास सीड़ी बनाया है हर जगे पे होल होल ही ही है दिल करता इसे तूढ़ ही दू सॉरी यहाँ तो तूपस्य भंग हो जाएगी तो अब भी सची भाय का यहीं इंतजार कर रही है वह तो बाहर रोड पर घूम रहे थे मैं बोली कार पार करके आती हूं पता नहीं कहां चले गया रोड पर हां कैसे हो सकता है जब से आप बाहर गई है तब से सची भाईया तो अंदर ट्वालेट में बाहर निकले ही नहीं रजनी हम रोड पर खड़े होकर बात कर रहे थे मैडम साब तो उपर तपस्या कर रहे है कौन सची सर हम उपर वो भयंकर तपस्या में लीने मैडम आप देखलो चलो इस घर में क्या चल रहा है पता ही नहीं चल रहा मैडम जब मैं आया था तब सर तो यहीं पर बैठे थे तो फिर कहां है मैं क्या जानू कहां चली गया उनको तो यहीं पर छोड़कर गया था इधर देखो बड़े साब वहां नीचे बॉक्सिंग कर रहे है चलो आजाओ क्या रहा है आओ देखो मैंने अभी उने बॉक्सिंग करते देखा अचाने कहां चले गए रुको मैं देखता हूं यहां तो नहीं गए यह सब क्या बाते कर रहे हैं देखो बड़े भाई अभी भी टॉलेट में अरे कोई और गया होगा है सच्छी सर टेरस प करें लें करें खड़ें कर यहँ आँ गर्रेएन वित फासरे में और छन यह रहे हैं मेरे सामने टॉछले क्या बात है सब लोग यहां तू कितने देर से बातरूम में था थोड़ी देर तो हुआ तो फिर यह बता वंदना क्यों कह रही थी कि तूने उससे रोड पर बात किया हां सचा है मैंने बात किया आप फिर टेरस पर तबस्य करने वाला हां मही था और जो बॉक्सिंग कर रहा था हां वो भी वो भी मही था भाईया क्या चल रहा था नीचे अब मैं अकेले रहने के लिए घर को जेल तो नहीं बना सकता ना आप ऐसा क्यों बोल रहे है भाई इतनी मेहनत करके तो हमने आपको जेल से बाहर निकलवाया है ऐसा सब क्यों सोच रहे हो हम सब आपके लिए बहुत परिशान है भाईया मैं खुद बहुत परिशान हूँ अब मैं ठीक नहीं हो सकता मुझे ऐसे ही जीना होगा किसी का कहा मानना ही मेरी आदत हो गई है मेरी अपनी कोई मर्जी नहीं चाहता हूँ कि मुझे कोई कुछ कहे 24 साल पहले जैसे गया था अब मेरे लिए दुनिया बिल्कुल वैसी नहीं रही सब कुछ बदला बदला नजर आता है कैसे किसी से बात करना है कैसे बरताव करना है कुछ समझी नहीं आता इस बात को लेकर क्या किसी ने आपसे कुछ कहा सुनो जेल में जो कुछ भी हुआ है वो बाहर किसी को नहीं बताना है ये बात मुझे वेदानता ने कही है लेकिन यहाँ पर तो सब वही जानना चाहते हैं मैं आपकी बात समझ यह है आप एक काम करिए आप भी ये सिटी छोड़ दीजिए और हमारे साथ चलके बैंगलोर सिटी में रहिए पिता जी और भाई से मैं बात कर लूँगा वैसे भी मैं और रजनी कल बैंगलोर वापस जाने ही वाले है वहाँ पहुचते ही घर का बंदोबस्त कर लूँगा और आपके लाए कोई बिजनस भी सेट कर दूँगा ये ठीक रहेगा ना हम दोनों मिलकर बैंगलोर सिटी पर राज करेंगे ओके भाईया मैंने क्या बोला था याद है ना बैंगलोर पहुचते ही मैं घर का इंदिजाम कर दूँगा और दो दिन के अंदर अंदर सब कुछ सेट करके मैं आपको लेने आओंगा ठीक है ना बाबा येस तुम जहां भी रो हमेशा खुश रहो बेटा मेर के लिए इतना ही काफी है अच्छा मैंने ये फोन खास आपके लिए है इसमें जो बात करोगे सब रिकॉर्ड होगा ये देखिए इसे टच करेंगे बस होगे बस आपको बात करनी है और कुछ भी काम करने के लिए किसी की पॉमिशन लेने की ज़रूरत नहीं है कोई भी प् भाई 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 अब अब जैसे मालिक को पाना तो बहुत मुश्किल है आपको देखकर लोगों को सीखना चाहिए आप जैसे अगर सब लोग हो जाए तो दुनिया कितनी सुन्दर हो जाएगी देखो तुम्हारा फोन बज रहा है फोन हाँ हाँ हां हाँ है क्या बात है है सर यह आपका फोन है हां मेरा फोन हां मनु ने किया है ओ है हलो यह आप फोन उठाने में इतना टाइम लगाओगे तो बहुत देर हो जाएगी फोन मेरे लिए बज़ रहा है पता ही नहीं चला बैंगे और पहुंच गया नहीं भाईया सिटी के बॉर्डर पर ही हूँ आदे घंटे में पहुंच जाऊंगा पेट्रोल पंपे हूँ ज़र होल्ड करना फोल टैंक हां भाईया आमनों पेट्रोल भरा रहे हैं जली जोतार मनु यह लोग हमारा वीडियो बना रहे हैं मनु क्या हुआ क्या बात है कुछ नहीं भाईया मैं बात में फोन करता हूँ आपने बेट्रोन मोर्स क्या है क्या निए चोंते आपके हैं हुआ हुआ शरक्ष्राइब मनु... ए... क्या हुआ भया विश्णु अभी मनु का फोन आया था परेशान कर रहा था थोड़ी सी बात करके फिर काट दिया जब मैंने फोन किया तो इसका फोन आफ रहा लगी नहीं रहा आप इतना टेंशन की लिए रहे हो फोन में तो यह सब होता ही रहता है कभी चार्ज खातम हो जाता है अरे सुनो यह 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 बात नहीं है यह यह सुनो जरा यह अलो अब तरह यू दूइंग यह यह बात कुछ नहीं भाईया मैं बात में फोन करता हूं बदना ज़रा रजिने को फोन लगा यह बेल तो बज रही थी पर किसीने सुच आफ कर दिया यही मुझे भी लग रहा है वहां कोई प्रॉबलम हो गई है हमें खुच जाकर देखना चाहिए कहां जाकर ढूंडेंगे भाईया वह पेट्रोल वर्म शहर से आधे घंटे की दूरी पर है बस हमें तुरन जाना चाहिए चले तुम्हें काम करो पापा को फोन करके बता दो पापा पापा मन्नू और रजनी कार से बैंगलोर के लिए निकले थे लगता है रास्ते में उनके साथ कुछ हुआ है कि आज है हुआ है तो जो हुआ है अगव है डरनी कोई बात नहीं है आहीं होश आने के बाद ही पता चलेगा कि रजिनी के साथ क्या हुआ था और कौन लोग मनू को आगवा करके अपने साथ ले गए यह इंहेलिंग डिवाइस मनू यूज करता है यह रजनी मनू यूज करता है उसको विजिंगी बिमारी है जब वो मेडिसीन डालके इनहिल करता है तभी वो सांस ले पाता है विछ मेडिसीन is he using in it इट्स अस्तलिन राटो कैप्स ओ, स्पोर्ट से मिला है अटाइक के टाइम शाद गिर गया होगा अलो कौन है परिकर आ कौन सची दानन बोल रहा हूं सची भाई, अरे गनी, सची भाई सची भाई, क्या हो अधी रात को फोन किया तुम लो कहा हो अभी तुम सब की जरूरत है गिव में दे चाट चाट अट्रेट चिक करो गिव में देट ये किस ने किया कोई आडिया नहीं लग रहा है मेरे को लगता है मनु के किसी दुश्मन ने किया होगा अगर कोई उसका दुश्मन होता तो रजनी का ये हाल करके मनु को इस तरीके से उठा कर नहीं ले जाता ऐसी बात नहीं है मनु की जिन्दगी उसके लिए कीमती ऐसे लिए उठा कर ले गया वरना उसे खत्म कर दिया होता ये दोने चीज़े मुझे विश्णू से मिली है इस इनहिलर के बना मनु एक दिन में नहीं रह सकता तो जिसने भी उसे उठाया है उसे ये चीज़ें खरीदनी पड़ेंगी इस शेहर में रात में कितनी मेडिकल शॉप्स खुली रहती है पता चल सकता है क्या मैं अभी तुरंट पता करता हूँ मेडिकल शॉप्स से इस इनहिलर के साथ इस दवाई को किसने खरीदा पता करूं ये तो हो जाएगा सची भाई लाओ मुझे तो परिकर इसे मैं अपने गुरूप में शेयर करता हूं तू भी अपने गुरूप में फैला दे सब को काम पे लगा दे हलो क्या वे इतनी रात को सुनो मुत्तु भाई गनी ने गुरूप में फोटो डाली है हां इसे तुम भी अपने गुरूप में शेयर कर दो हां रात में जितने मेडिकल शॉप खुलते हैं उन सब पर अपने लोगों को नजर रखने को बोलो हां फोटो में जो इनहिलर है और जो दवाई है उसको अगर कोई एक साथ खरीदता है तो उसके बारे में पता करो क्या पर मामला क्या है वो मैं मिलके बताऊंगा ओके सची भाई टेंशन मत लो यह सब हम पर छोड़ दो शेहर में हमारे बहुत सारे लड़के पूरी राद भर वो सारे मिडिकल शॉप पर अपनी नजर रखेंगे रिबॉले सर है क्या भे एक रिबॉले सर एक आस्टेलिन रोड़काप्स कितना थीन सब्सक्राइब मुद्टू का फोन है मुद्टू भाई बोलो हलो सुनो एक ही मेडिकल शॉप से दोनों चीजें एक ही आदमी खरीदा पर मेरे आदमी के वहां पहुचने से पहले वह घूचु निकल गया हां सिसी टीवी कैमरे से आदमी मिला है अभी तेरे को बेजा है इंदीरा नगर कोलनी में तेरा नंबर खोली में रहता है नाम है प्रिंस इसके फोन के वीडियो चेक करो कि यह दवाई किसके लिए खड़ी थी यह मैं अपने लिए ले रहा था और दस्वर किसी मनु को नहीं जानता सची भाई जरा यह देखो वो था प्रच्नी प्रच्नी भाई है देखो प्रच्छिरा इवा प्रच्छिरा ग्रच्नी धुल अटने भाई घुल आव प्रच्नी है आए फटो जो एको आए प्टारिक पार्या जो फूँड़िट करने भाइज एक जारा है धब झाल.. सची मही बस खरो सची मही अगर यह मर गया तो मनु का पता कौन बताएगा भाई अब नल्ले अब भी नहीं बताए तो कहीं का नहीं रहेगा भागेगा या और मार खाएगा लग भी पुड़ भी तो कहीं बताएगा उनकाँ युड़स खाएगा भी फुड़स अिल नहीं अए भी लिस नहीं कर बहुँत विल को भीुए अजक गल अजक रहान यथ ते! कर दो बग्ट हुआ झार भुआ किस अख़ वज कि अख़ कि वडार भुआ हुआ गुआ हुआ. अखूँ। मैंने कब सोचा था मेरी जिन्दगी यूँ पदल जाएगी सब कुछ इतना अच्छा था एक अच्छा पती, दो प्यारे बच्चे लेकिन तंबाकों ने सब कुछ पदल दिया अब इस फैलते हुए कैंसर को मेरी चहरे से काटना पड़ेगा कुछ भी पहले जैसा नहीं होगा अगली बार जब आब सिग्रेट या बीडी पिने की सोचें तो खुद से पूछें ये सिगरेट या बीडी पीने का क्या परिणाम होगा तम बाकू आज ही छोड़ें सहायता के लिए 18-0-1-1-2-3-5-6 पर कॉल करें या मिस्ट कॉल दे 0-1-1-2-2-9-1-7-1 पर मानू कहा है मुझे काम मिला था मैंने बस अपना काम किया इससे ज्यादा मुझे नहीं पता तो जोड़ बोला ढुकर मनू कापर है पता परिकर को यह ऐसे नहीं बोलेगा यह कैसे बोलेगा मैं जानता हूं गनी खान को भून लगाओ हलो खान हालो खान मैंनी आठ डिसुजा की बेटी अल्टीशा तो मेरे साथ ही है अल्टीशा नहीं लिटीशा ओ लिटीशा है भाई लिटीशा तुम्हारे डैडी लाइन पर हैं हाई बोल दो हाई डैडी बेटी तुम्हें और आइसक्रीम चाहिए एक और इसकी लड़की भी इसके जैसी चालाख है इसने तो कभी से आइसक्रीम खिलाई ही नहीं भाई एक और आइसक्रीम देना तो अब बता इतनी सारी आइसक्रीम का पैसा कौन देगा जल्दी बता बहुत देर हो गया इसके साथ काँ फैकना इसे और पांच यह बना कि रखो इ बाद में आपके भाई को शट्टी साब को सौब दिया अब उन्होंने क्या किया होगा मुझे नहीं पता यह है शट्टी यह इसकी फैमिली और यह इसकी बीटी आरिया शट्टी गुद्मानिंग स्वर्ण एक पुलिस वाल आपका इंतिजार कर रहा है यह शट्टी अपने आप में सरकार है सरकार हो या पुलिस हो इसका नाम सुनते ही गुंडे भी पीछे अट जाते हैं शेट्टी आज कल ड्रक्स वालों को छोड़कर मेरा पीछा कर रहे हो इसका कारण भी तो आप ही है क्यों जूट बोलो डीजी भी प्रताब के रेलेटिव लड़के और लड़की पर आपने कल अटाइक कर वाया उसके बाद उसे किड्नाप कर लिया इन सब की बीछे आपका ही हाथ है मेर लेकिन मुझे मेरा भाई वापस चाहिए पुलिस डिपार्टमेंट से अगर आपको कोई टेप देता है तो हर पुलिस वाले को आपने नौकर समझ लिया है किस चीज की गर्मी आपको पता है मुझे मेरे आदमी तुम्हारे बीच में भी हैं वेदान्ता इसलिए ये गर्मी मुझे मत दिखाना मिस्टर वेदान्ता पूरी पुलिस डिपार्टमेंट भी कोशिश करे तो भी वो लड़का नहीं मिलने वाला है हमें एडविन मोजस की मदद लेनी पड़े की भाई कोई उसका दुश्मन होता उसे उठा कर नहीं ले जाता खत्म कर दिया होता अब अप अपने भाई को बचा सकता हूँ जिसे हम बहुत प्यार करते हैं उसे उठा लें तो आर्या शेटी यह काम का नहीं है हई हम खार्या प्योटता ऐसी बहुत वन तवर्याव। इस कपूर के डिबचा के लिए? इतना महांगा काई के लिए? अज़ा आँ कि व्लाएं नहीं है खिरने हाँ इस खिरने हाँ पुटले के माफिक खड़े हैं डादी कैसे कैसे बॉडिगार्ट्स रख दिये हैं आपने इडियेट्स मॉल में वाचेस चुराके मेरा नाम खराब कर दिया यह किसका फोन है यह फोन तो मेरा नहीं है मेम साब डिसूजा बोल रहा हूँ मैं फोन कर रहा हूँ शेट्टी साब फोन नहीं उठा रहे हैं अगर आप उनके पास है तो उनसे बात करा दो ना प्लीज डादी डिसूजा हीर हलो सर प्रॉलम जादा बढ़ी है इसलिए आपको फोन करना पड़ा आर्या मैडम को मुझे लगता है किसे सेफ जगे पे छुपाना पड़ेगा पता चला कि वो लोग फिल्डिंग कर रहा है डिसूजा तु अभी मेरे पास आजा और अपने लोगों को लाना ओके सर क्या हुआ रड़ी कुछ नहीं बेटी तुम्हें कहीं जाना है तैयार हो जाओ क्या है हेलो सर हेलो मेडम तुम्हें डोंट वरी मैंने आपके बैग में फोन डाला था डिसूजा के कहने पर आप लाओ डिसूजा कार को तुछ ट्राइब करेगा ओके सर मुझे और किसी बहुरूसा नहीं है जीप में तुम्हारे साथ एक ही आदमी होना चाहिए सिधा पहुंचते ही फोन करना जाओ डाड़ी ओके बेटा यह लोग सब समाल लेंगे यूल बी सेफ दरनी की कोई बात नहीं है है एपी जरनी थांक्यू डाड़ी भाई सी यू आरिया शेटी का फोन अरे डिसुजा गाड़ी वापस घरपे लो मेरा फोन नहीं दिख रहा है फोन तो निकाल लिया मैम साब वो लोग ट्रैक कर सकते है ना ओ आरे शेटी तुझे कब का बोला थे कि फोन और आफ कर आफ कर आफ कर डान पर यह ताइस इस शिजगों और बीज कॉल आज़ा है मुत्तु भाई इसे भी बांद के रखो मैं जब तक नहीं बोलूँगा छोड़ना नहीं तो शट्टी का बिट्टी कहां बाहर परिकर और गनी उसके साथ में शाबाश अब शट्टी हमारे रस्ते पे आ जाएगा तुम्हें जैसे काम मैंने कर दिया ना अब मेरे बेटी को छोड़ दो अपने जैसा समझ के रखे लाए किया कब की घर पहुंच गई है तो खरीकियाँ जैसे साथ में जैसे से सब्सक्राइब कर दो कि मेरा बच्छा अब मेरा सिंगापूर जाने का कोई मन नहीं है हालो मिम साब हां मैं हुखान येस डिसुजा की जगा पे शेटी साब ने मुझे रखा है ओ थैंक यू बैठियो ओके हालो शेटी साब अवे इसकी तो जरा समाल के अरे कोई हमरे पीछा कर रहा है मैंडम आप डरिये मर वो रेसिंग करना चाहते है हाहते है वहाई पिर नदो डिमित मेंदात हुए यद रहाँ बुए हुए फट टोट टोट गट हो अजय हम आफ टोट टोट टॉ। फट्ट टुड़ अज़ बुड़ टॉड़ वह बुब अए जब सबूगा थाएं ूरवर बाहाएं वाएं वह JOSH वहाएं वह बढ़ मिदर दूब Yes!! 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 Bro!! येस बिग ब्रू मुझे अभी डाड़ी से बात करनी है अल्ला शट्टिस आपको फोन लगा न अभे जल्दी तेरा फोन ला अभे जल्दी कुछ करना तेरी तो अभे दो मेले ट्रूप मैं कुछ करना तो करने की कोशिश कर रहा हूं हां हां लगा शटी साब शटी साब में साब बात करना चाहती है है हेलो डाड़ी इनका बिग ब्रो थो ना सुपर्ब है एक पजेरों में इतने सारे लोग मुझे किट्नाप करने आये थे बट ही फेस्ट अल अलोन डाड़ी अब मैं सिंगापूर जाओंगी मैंने लोगों से बात कर ली है मेरे पसंद की जगह जाने के लिए यह सब लोग तयार हो गये हैं प्लीज डाड़ी प्लीज ओके बेटा यह लोग सब सभाल लेंगे युल बी सेफ दरने की कोई बात नहीं है थैंक यू डाड़ी लव यू लव यू टू क्या बा तो ठीक है चलिए बैठिये सुनू ना थैंक यू थैंक यू थैंक यू सो मुझ एक्स्क्यूस में साथ येस ब्लडी चीट शटी साथ मुझ बंद रख अपना मेरी बेटी को इनके हाथों में सौप देने के बाद तेरी हिम्मत कैसे हुई मुझे मुझे दिखाने की इन लोग ने मेरे बेटी को किण्यप कर लिया था अब आप ही बताओ मैं क्या करता ये भी उनके साथ है आखिर कौन है ये साब मैं सब कबंद हूँ इसलिए मीडियेटर बना कर आपके पास भेजा है हाँ इडियेट मुझे तुझ जैसे मीडियेटर की जरूत नहीं है भिखारी मुझे अपनी बेटी को कैसे बचाना है ये मैं अच्छी तरह से जानता हूं म हाई डाडी मैं इन लोगों के साथ बहुत खुश हूं आपने जो इनका विग्डरो भेजा है ना ही जो लोग मुझे किड्नाप करने के लिए आय थे ना उनको इन्होंने अकेले ही मार गिराया कोई भी मुझे छू तक नहीं पाया थांक्यू डाडी आपकी वज़से मैं अ कि अच्छा है ना इस ब्यूतिफल अच्छाने लगादू पे ऐसा कोई मैं रहने लगी गुम खोई खोई दिल नील कहां क्या कुछ तो संदो दिल में मेरे क्या कुछ तो बुझो ना जुक है दिल मेरा ना है कोई गम चाहू मिल जाए अब कोई कर दे करम दिल को दिल से मिलना ही है देखा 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 कैसा जादो चला है तेरा मुझ पर कुछ तो समझो सत्रंगी सपनों में खोड़ा हां दिल बाते हैं तेरी पर मैं हूँ शाम्य इन नैनों के इशारे कुछ तो समझो ये जोका उठा है कैसा हौले हौले खुश्बू हवाओं में बह चली है आओ आओ जी जूमते इसमें खो जाओ आओ हो रही हूँ मैं क्यों खुद ला पता देखो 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 कैसा जादू चला है तेरा मुझ पर कुछ तो समझो बादल में तारों का जूला बनाओं तुम उसमें आके जूलना मेरी सांसे सांसम तेरी योग रही है प्रेम की माला मेरी पहनना जागे हैं सपने आखों में मेरी सुखी नदी मैं जैसे जहर ना गिरे दिल मेरा जोरों से कह रहा तुभी सुद देखो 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 कैसा जादू चला है तेरा मुझ पर कुछ तो समझो कैसा जादू चला है तेरा मुझ पर कुछ तो समझो कि अल्या जादू जादू कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो जो आरेवी दो कम कर दो है कि डाड़ी है यह बेटी को देख सेफ है और इसकी हालत है है चलिए शिट्टी साहब आपको लेने के लिए आया है कि अचलिए आपको लेने के लिए आया है मैया मैया अलो परिकर शेट से पहुंच गया ना अल सेफ भाई मानु को लिगर के अपटल गए हैं वेलकॉम वोके भाई बाई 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 Um Mua Ha हा राजनी, उठामा, लेठी रहा हूँ उठाने की जरूत नहीं, सोही रहा हूँ हमें थोड़ी देर एनने आकेले छोड़ देना चाहिए जटी की बीटी यहां क्या करने आरे है यार से भूके लेकर के यहां क्या क्रणे आया passado पता नहीं इसको कई है यहां क्य गामन बोल रही ती रजनी से मिलना चाहती है अब रजनी से क्या काम पढ़िया अब सच्ची भाई रही है इसका नाम आद अब है तो है ना ममताहिए या यह की चेटी हो थेावब है 10 को अदना एल अर्याया शिट्ट्टी उनके करीब रहना चाहती है और्य को इन सब में क्यों कूद रहे मैं कहां कुदा वो तो आर्या शिट्टी अरे मेरे साथ नहीं सच्ची भाई के साथ हाँ हेलो हेलो आओ ये आर्या शिट्टी है सच्ची भाई की फ्रेंड है आर्या शिट्टी सच्ची भाई की फ्रेंड है आर्या शिट्टी वो आर्या शिट्टी रजनी से एक बार मिलना च आरियाश एट्टी आरियाश एट्टी यह थेल – ईलो आरियाश एट्टी थाद्टी मैं आरियाश एट्टी की तरफ से माफी मांग नमागने हूँ है ऐत तरक यह दिख ने के लिए जे बेजा कि आम लोग जिन्दा है आ मर गये मेरे इस भाई की वज़े से तु जिन्दा खड़ी है वरना यही इसके बगल में तु पड़ी होती तेरे बाप के कहने पर उन गुंदों ने हम दोनों की यह हालत कर दिये तेरी भी यही हालत होनी चाहिए इंमत कैसे होई तेरी यहां आने की रो जितना रोना है रो यह तेरे आस्तो है यह तरी बाप पुरे कर्मों की साजा है तुम लोगों कैसे नहीं छोड़ूगा मेरे हाथों मरोगे इनाफ यह खॉस्पिटल है बहेव यॉसर्फ प्रेव यूसर्फ है सर शेटी की बेटी को अगवा करने वाला आदमी माय हूँ आप मुझे पकड़ दीजे अब मुझे किसे पकड़ना है यह तू मुझे सिखाएगा चला हाद यहां से विदार्ता इन्हें का स्टड़ी में लेने के लिए शेटी ने तुमसे कोई शिकायत की है क्या नो सर फिर इतनी गर्मिक इसलिए है सर वो आप भी जानते हैं इन सब के पीछे रग माफिया का हाथ है इन तीनों लोगों का एड्मिन मोजिस के साथ कनेक्शन है बस इतना ही नहीं सर आपके सनी लॉक अप्रादर मनु भी इनके धंदे में इन्वाल्वड है इसी वज़ा से शेटी ने मनु का अगवा किया उसके जर्ये वो एड्विन मोजिस तक पहुँचना चाता है एड्विन मोजिस को पकड़ने का काम हमारा है शेटी का तो नहीं है न इन लोगों के खिलाफ किसे ने कंप्लिन नहीं की इसलिए जबानत दे रहा हूँ अब लोग चलिए आएए लोग जब शेटी और उसकी बेटी को अगर कुछ हुआ भी न तो कभी बाहर की दुनिया नहीं देख पाएगा डूंट माइंड इट पता है बाहर की दुनिया से ज़्यादा मैं अंदर की दुनिया जी कर आया हूँ इसलिए डराने की कोशिश मत करना इससे स्कूल के बच्चे डरते होंगे सर डॉंट माइंड इट मुझे सिर्फ रजनी से मिलना है वो तुमसे नहीं मिलेगी मनू तुम जाओ उससे मिले बेगार में नहीं जाओंगा मनू अभी तक जो हुआ सो हुआ मैं नहीं चाहता कि तुम्हारी वज़े से उससे अपकोई प्रवलू है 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 डादी जाओ रहाँ से डादी जाओ डादी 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 बंट करो पुलिस को फोन लगाओ यहाँ तो कोई फोन ने उठाँ डादी मेरे मोबाईल से वेदान को फोन लगाओ यहाँ यहाँ फोन फोन स्वेच्च्टफ यहाँ यहाँ हेलो हेलो अर्या बोल रही हो अब हमला हुआ है किसी ने डैडी को शूट कर दिया है हमने अपने आपको एक अबने में बंद कर लिया है प्लीज सची प्लीज कब वास्ट पहले रोना बंद करो और चुप चाप किसी सेफ जगे पर चली जाओ और उसके बाद पावर आप कर देना अब करी कर्ते के गर पर किसी हमला करतिया मुझे लगता है मनु भी हमला करने वालोंगे साह्थ ही है रोकना अरे श्रूर जल्दी करो मनू प्लीज पर चप्छा नहीं छोड़ने वाला है यहां बेठी डद्धी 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 उद्धी प्धू़ टए ठास तुई भिव प्यूप प्यूप अ झूब कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो सच्छी लाइट जला दो इनको ले जाना होगा इनको अस्पेटल ले जाना होगा ओके ओके पुलिस की आने के पहले तू आ गया सबोत मिटा के हिरो बनने का बहुत फितुर चड़ा है तुझे यह आप क्या कह रहे हैं यू शड़ाब इडियट मैं तो कान के नीचे दूगा किसलिए कान के नीचे दोगे पुलिस का काम होता है हमारी सेफटी का पर पुलिस ने तो फोन अज मेरे फोन की बैटरी ओफ होगे थी अच्छा सुनिया अप लोग स्टेशन में जितने लोग भी ड्यूटी पर हैं कल सभी लोगों को बोलो कि मुझसे आ कर मिले अच्छी थैंक्यू थैंक्यू सो मच् तुम लोगों के साथ कौन को राये था हम अकेले थे सर कोई भी एक दूसरे को नहीं जानता जितने लोगों को बुलाया गया सब लोग अलग-अलग स्टेट से आए हैं जोड़ मत बोल परिकर छोड़ दो से इसे कुछ मत करना तो इसे पुलिस को दे देते नहीं क्यूंकि आसा लगेगा कि मनु भी इन लोगों के साथ मिला हुआ है पुलिस वाले तंकरें वो मनु के उपर शक कर रहा था रात को ही यहां आधम का मनु को देखने के लिए देख लिया कि मनु अंदर सोया हुआ था उसे भरोसा तो नहीं हो रहा था लेकिन देखके चला गया हेलो हेलो सच्छी मुझेनि इक इंपोर्टन करने कि हॉस्पिटल में आ सकते हो क्या अभी मैं हॉस्पिटल में इंतजार करंगी छे eclipse किस लिए आना यहाँ आर्या शेटी सची भाई के साथ निभार से गयते हैं और खया प्यार का इंकि पता ग्युक्त है स्टॉक अप्छओं से प्यार की भीमारी दोटा क्यों दोन कटना होगा अरे कटना या जूधना है या सची बाइघ करेंगे सची भाए जानते हैं एक लड़की का दिल तोडना बहुत बड़ा पाप होता है तू को इनकी जिंदगे क्यों उजाडना क्या जाता है भी उजाड क्वेश्जे का अरे दो तूरहा सही उमर में लड़की नही नहीं होने वाला गुंचु कहीता करेक्ट है सची भाई एक तम सही जा रहे हैं ओ मतलब कोई फाइदा नहीं है कि सच्छी भाई वो लड़की आरही है सच्छी भाई सुनो आरे शट्टी यहीं आकर वैठेगी संभाल लेना सच्छी भाई उसकी आखों में देखके बोलना मुझसे नहीं होगा पताया नहीं हो एक बर कोशिश तो करके देखो तेरे की लगता है कुछ नहीं होने वाला तुम भी ररते हो क्या है उन लोगों ने तो बोला था यहां कर बठोगी कौन में नहीं मैं वहां क्यों बैट गय है हां मुझे ऐसे लड़कियों से बात करने की आदत नहीं है और वैसे भी मैंने तुम्हें आगवा किया था ताकि अपने छोटे भाई को बचा सको इसके बाद अगर तुम्हें कुछ हुआ तो इसका इलजाम मनू पर ही लगेगा सिर्फ इसलिए मैं तुम्हें बचाने आया मैं भी तुमसे मनू के बारे में कुछ बात करने आई है विदानता भी आद सुबह मुझसे मिलने आया था मनू के बारे में पूछ रहा था उससे लगता है हमला करने वालों में मनू का हाथ हो सकता है यह सच है लेकिन मैंने उसे कुछ नहीं बताया लेकिन विदानता को मुझे पर शक हो चुका है मनु का ये फोन मुझे मेरे घर पर ही मिला मैं जानती हूँ सच्ची अपने भाई से बहुत प्यार करता है और इसलिए मैं ये फोन विदानता के हाथ में नहीं दे पाई बाई क्या हूँ सच्ची भाई भाई भाया मैं तु वाश्रूम के अंदर था आप कब मैं पता ही नहीं चला सुबह सुबह मैं सब के सामने तुमसे पूछना नहीं चाह रहा था रात को तुम कहां गए थे तुम कमरे में तो नहीं थे मैंने खुद जाकर दिखा था पुलिस जब तुम्हें ढूंडते हुए आई उसके पहले तुम आ गए थे रात को कहां गए थे बताओ उससे पहले मुझे आपसे एक सवाल पूछना है आप उस शेटी की बेटी को बचाने में दिल्चस्पी को ले रहे हैं आखिर बात क्या है उसे नहीं तुम्हें बचाने के लिए वहां गया था क्या मुझे आपके कहने का मतलब इन सबकी वज़ा मैं हूँ तुम्हारा ये फोन मुझे उसके घर पे मिला कर दो कर दो कर दो कर दो हलो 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 है एनिवन हीर है हलो सची होस्पिटल में हमारी सुरक्षा के लिए लगे हुए फुलिस वाले दिख नहीं रहें डॉक्टर नर्स सबके सब गायब है लगता है कोई जान मुझ कहीं सब कर रहा है रुको मैं अभी आता हूं क्या हो भाई हां है सच्छी भाई है उठाओ है कहा हो तुम लोग हॉस्पिटल में कुछ प्राब्लम हो गए जल्दी पहुँआ होगा मनु वह यहीं पर है मनु तो गर पर ही है तो वहां पुलिस संभाल लेगी हम लोग जाकर क्या करेंगे तुम लोग बात को समझते क्यों न सची भाई आप पहुंचो हम भी पहुंच रहे हैं क्या होगे शर्टी की बेटी को बचाने के लिए मैं आपको जाने नहीं दूंगा तेखो अगर उसे कुछ भी हो गया तो पुलिस सारा अल्जाम तुम्हारे सार पर डाल देगी चलो भाई है जिन लोगों की वजा से हम द लोगों नहीं चोड़कर जिन लोगों नहीं मारा आप उनका साथ देना जाते हो नहीं सची भाई है तुम भूल रहे हो कि इसी ने तुम्हें छोड़वाया है लगता है मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई इन्हें जेल में सर ने देना चाहिए था वही इनकी असली जग जब तक मैं वापस ना हूं यह घर से बाहर नहीं निकलना चाहिए ओके गाईस लिसन केरफुली यू गाईस है तुम लोग जल्दी आओ हलो का हूं हम पहुच चुके कुछ लोग ऐसी यू के सामने है जल्दी आओ अबॉट दो मिशन निकलो यहांसे जल्दी वो लोग हमें पकड़ ले उससे पहले निकल जाओ यहांसे क्विक पुलो के उस्पर चारे झाल मैं प्रश्राइब कोई प्रॉब्लम है क्या डॉक्टर आपका नाम क्या है पवन डॉक्टर पवन कुमार क्या डॉक्टर साब ड्यूटी के टाइम पर यहां सो रहे हो अपना नाम बदल लो स्लीपोलोजेस्ट हेलो सची जल्दी से यहां आ सकते हो गया हां इस डॉक्टर को कहीं जाने मत देना कोई भाना करें छोड़ना मत लिसन गाइज लिसन मैं तो अब टॉटी रूम में कोई नहीं है और इंटर कॉम डिसकनेक्टेड है क्या करों समझ में नहीं आ रहा है डॉक्टर देखिये मेरी बात सुनिये मैं कल रात से काम कर रहा हूं मैं बरी टायर्ड इसलिए मेरी आख लगी आम सॉरी हम भी तो वही कह रहे हैं चुप-चुप सोचाओ वाई को आने दो बगवान के लिए रिपोर्ट मक करना वरना मेरी नौकली चली जाएगी प्लीजा रिक्वेस्ट्ट्ट्ट्र वस्ट्र प्रॉब्लम सर्चली मैं ड्यूटी पर सो गया था उस पर किसी ने शित्टी सबको आई स्वी में आकर मारने की कोशिश की थी और ये लोग मुझे पक पड़ने के लिए जेल से निकले हुए कैदी डॉक्टर आप जाएगे ड्यूडी कीजिए थैंक्यू सर्थ थैंक्यू सो मच और तुम तीनो चलो मेरे साथ तीनो पर काई के लिए हाँ चल शित्टी पे जब जब हमला होता है वहाँ तु और तेरे ये क्रिमिनल फ्रेंड्स कैसे पहुंच आते हैं तुम लोगों को पहले कैसे पता चल जाते हैं सर इनको यहां मैंने बुलाया है ड्यूटी पर लगे इतने सारे पुलिस वाले कहां चले गए थे कौन-कौन था उस समय ड्यूटी पर कहां चले गए थे विए पी की ड्यूटी में आदनी कम पढ़ गए थे इसलिए वहां बेजना पड़ा हमें लगा यहां क्या हो सकता है इडियट फूल्स यहां कोई प्रॉब्लम खड़ी हो जाती तो तो फिर क्या जवाब देते सौरी स अगर यह हरकत दोबारा की तो ड्यूटी से सस्पेंड कर दूगा कि अग्यां कि प्रॉब्लिट इस दोप्रॉब्ल क्या किया कौन वो डॉक्टर सच्ची भाई आपने बोला था छोड़ना मत आमने तो वहीं किया लेकिन वह बेतल चुड़ा के लिए बेताल नहीं वेदानता उस डॉक्टर पे विश्वास कर लिया वह डॉक्टर होई नही जुटी पे रहते हैं डॉक्टर का सर्विस रिकॉर्ड दिखा सकती है यह तो हॉस्पिटल रूल्स के खिलाफ है सर हलो वेदान्त आइपी एस क्राइम एंड नार्कोटिक सेल के स्पेशल ओफिसर है हां सॉरी दिखाओ दिखाओ कॉंस्टिबल्स कम फस्ट हम लग कॉंस्टि गाड़ी साइड में रोकना मुझे यहीं उतरना है वाया वाया हाँ चल माफी मांग इन से भाईया आइम रिली स्वारी मेरे मों से पता नहीं क्या क्या निकल गया है मरने से पहले माने रोते हुए हम दोनों को आपके बारे में बूला था कि याद रखना बच्चों जब भी भाईया जेल से चूटके आएंगे तो उन्हें किसी भी तरह की कोई तकलीफ ना होने पाए और इसलिए इसने आपको बहार निकलने के लिए अपनी इड़ी चूट राथ को मिलने जाता हूं लेकिन शेटी और उसकी बेटी को मारने में मेरा कोई हाथ नहीं है हम जिस लड़की से प्यार करते हैं उससे आधी रात को मिलने जाना ठीक नहीं सब को बताकर तुम दिन में उससे मिलने जाओ पूप दरोजा खोलो रजनी तुम्हारा मुह नहीं देखना चाहती तुम्हें बताया था ना कौन है बेटी मैं सोड़ा साल की उमर में दुलोगों को मार कर जेल की सजा काट चुका हूं दो बार उमर कैद हो चुकी है इससे जदा जानना चाहेंगे कि जाओ आओ कि मुझे होस्पिटल में एक आदमी ने धंकी दी थी कि आज के बाद मनु के साथ तुम्हें लड़की दिखनी ने चाहिए इसलिए मैं जल्दी से डिश्चार्ज करके ले आया बाद में वो आदमी हमारे घर भी आया था बोला अगर मनु यहां आया तो वो रजनी के साथ सारी घर को मार देगा भाईया मेरा फोन उसके घर कैसे पहुंचा मैं आप समझ गया यह देखिए उस दिन रजनी के फोन से पप्पू मेरा वीडियो बना रहा था यह देखा यह देखा तो गई थी क्या है अब भाईया जेल से चूटने के बाद आज पहली बार अच्छा काम किया है मनु से सब नाराज थे ना आज मैंने सब को अच्छी तरह समझा दिया मनु का फोन शिटी के घर कैसे पहुचा अब मैं समझ गया हूँ रजनी और मनु तो खुश है ना क्या लग रहा है कोई प्रॉब्लम तो नहीं है ना वो लोग इदर बाहरी हैं सब बहुत खुश लग रहे हैं जाबी , बूर बेट जा रहा है जुटाब काड़ा जी निकाल कर लो अच्छा पिछ बेट्चर बेट जा धो अबे चाभी निकाल क्ड़ा ऊच्छ बोल रहा हैं न च्छाभी थे बोला न गोट अपपट पिटावरार इसको अंदर पिठाव कांदर छॉक्ष्णु जा एचल बैट वालतों का टाइम पास सूर कहीं के दिदी कमान अब बस आप ही कुछ कर सकती है थोड़ा कॉंसेंट्रेट कीजिए दिदी प्लीज गोविंद राज चन्नेई का रहने वाल है यह मेरे साथ जेल में ही था अभी अभी जूटा है अभी शेहर में कहां पर है इसका पता आपको लगाना होगा ढूंद तो लेंगे ना इसको क्या इसके बाप को भी ढूंद के निकालेगा डूंट परी डॉक्टर अपने वाइफ से वीडियो कॉल में बात कर बात कर बात कर बे अरे विश्टू कौन है यह लोग बात करना बेचारी पूछ रही हम लोग कौन है जैसा बोल रहा हूं वैसा कर तब यह बचे क्या करना है मैं जो बोलूंगा वो नहीं करना है मेरा बॉस बोलेगा वो करना है अब वो वीडियो कॉल करेगा त्यान से सुनना मों क्या कह रहा है हेलो डॉक्टर क्या करना है जल्दे बताओ मुझे बताता हूं लेकिन पहले फोन कट किये बिना स्टैंड पर रखो चाहे कुछ भी हो जाए हाथ स्टेरिंग वील से हटना नहीं चाहिए और ये कॉल भी डिस्करेक्ट नहीं होना चाहिए और अगर ऐसा हुआ तो तुम जानती हो कि तुम्हारे पती के साथ क्या हो सकता है गाड़ी खुमाओ और वापिस हॉस्पिटल जाओ ओके लग जाए लाए ज आपो सा इंख एर राव आपो इंख एर जो आपनी पर आपी आपो आप आपानी उत लो आप इंख जाओ उर कर दो कर दो कर दो, तो कर दो कर दो कर दो उन्ट हाउ इझत रह इझत रहीं थी कि अाई पूंग डॉक्टर, अब हॉस्पिटल के अंदर जाओ, और आइसीव पहुचने तक किसी से बात मत करना, आइसीव के अंदर जाने के बाद, तुम सब को बाहर भेज़ दोगी, गोगेट थे स्कान रिपोट्स, अब कामेरा के सामने से हिलना मत, आइसे बात में कामेरा के सामने से हिलना मत, आइसीव के भुट्स, और उसे पूरा सेटिटिव से भर दो, अब जाओ और यह सेटिव पेशन्ट में इंजट कर दो, जब तक इसकी हाट और पल्स रेट बनना हो, तुम यहाँ से हिलोगी नहीं, डॉक्टर, यूल हाव तु स्टे आउन, जोट्स, बनना हो, डेमिट, जिसने तुझे भेजा, वो एडविन मोजेस कहां पर है बता दे, एडविन मोजेस का मैं सिर्फ नाम जानता हूँ, वो कौन है, किदर है, उसके बारे में मैं कुछ नहीं जानता, मेरे दोस्त ने उससे मदद मांगी, इसलिए मैं बाहर निकल पाया, उसने मेरी मदद किये न, इसलिए मैं बेवस की मदद कर रहा हूँ, मुझे जेल से चुड़ाने के लिए, तुम लोगों ने किसी से साहता मांगी दिख्या, क्योंकि जब से मैं जेल से चुटाओ, तब से ही ये सब कुछ चल रहा है, इसलिए मैं सब कुछ पूछ रहा हूँ, मुझे चुड़ाने के लिए तुम किस-किस से मिले, मैं तो बहुत लोगों से मिला हूँ, लेकिन कोई भी काम में नहीं आया, एक दिन एक शक्स ने मुझे किसी का नंबर आके दिया, उसने बोला इस नंबर पे बात कर लो, काम हो जाएगा, उसके बाद ही आप रिलीज हो पाए, उसके बादले तुम्हें क्या करने को कहा? पुलीस हेटकॉर्टर्स के दिवार पे कुछ लिखने को कहा था, हेल इस एमटी, ओल्ड डेविल्स के ओपर शेक्सपेर के कोई कहावत है, मैं बस इतना ही जानता हूँ, मनु, तुम्हारे पास उसका नंबर तो होगा, हाँ, यह रहा, नंबर, अरे, यह यह नंबर तो मुद्टू का है, तो इसके पीछे इसका हाथ है, नए, एडविन मोजिस, एडविन मोजिस कौन है, मुद्टू बताएगा, वाँ, सच्ची, वाँ, सप्राइज, मुझे शेटी साब से मिलना है, मिलने की इजाज़त चाहिए, इसमें मेरी इजाज़त क्यों चाहिए, जब जाहो चले आओ, सच्ची, तुम कब आने वाले हो, इवनिंग में, ओके, इवनिंग में मिलते हैं, ओके, सच्ची भाई, आर्या शेटी से आज़ाब मिलने जाएंगे, आर्या शेटी से नहीं, शेटी साब से, ओ, बात तो ये की है न, नहीं, जब करना, मैं तो सेटिंग कर आ रहा था, बैठिए, आप किस लिए मुझसे मिलना चाहते थे, आखिर कौन है ये एडविन मोजिस, आपको मारने के लिए क्यों तुला है, एडविन मोजिस और मेरे बीच की दुश्मनी, मेरे एक लोते बेटे की वज़ाँ से शुरू हुई, बेटी, मेरा बेटा, डॉक्टर अरुन शेटी, ड्रक्स के खिलाफ लड़ाई लड़ता था, इसलिए अपने आप ही, वो एडविन मोजिस का दुश्मन बन गया, और उसके हाथ हो मारा गया, और उसके जाने के बाद, एडविन मोजिस की तबाही मेरा लक्ष था, वेदानता IPS के साथ मिलकर, मैंने उसे बहुत नुक्सान पहुचाया, पर वो कभी हाथ नहीं लगा, लेकिन एक दिन उसका करोडो रूपियों का ड्रक्स से भरा कंटेनर मेरे हाथ लग गया, मुझे मालूम था कि उसे ढूंडता हुआ एक ने एक दिन वो जरूर आएगा, लेकिन जानते हो मेरे प्लान को किस ने बिगाड़ा, आपके छोटे भाई ने, कमिशनर ओफिस के दिवार पर उसने उनके लिए बकवास लिखी, ये बात मुझे मेरे लोगों ने बताई, मुझे लगा उसके पास मोजेस की इन्फॉर्मेशन है, उसे उठाने से शायद मुझे कोई टिप मिल जाए, इसलिए मैंने उसका किड्नैप करवा लिया, मेरा प्लान था कि एडविन मोजेस से बारगेनिंग करूँगा, पर आपने मेरा प्लान चोपट कर दिया, उसके कहो कि वो अपने छोटे भाई को यहां से ले कर जाए, मुझे मेरी बेटी वापस चाहिए, बात सिर्फ लड़के को वापस करने की नहीं है साब, तो फिर, कुछ दिन पहले एडविन मोजेस का जो ड्रग कंटेनर तुमने चीना, उसको भी वापस करो, उसके कहने के बाद, बिना सोचे वो कंटेनर मन्नू के साथ मुझे के बास भीजना पड़ा, मुझे उनसे मिला हुआ था, सिर्फ इसकी वज़े से, एडविन मोजेस को पकड़ने का मेरा आखरी मौका भी मेरा हाथ से चला गया, मैंने विदान्ता को सब कुछ पता दिया, और उसने मुझे के ठिकाने पर रेड मारी, पर बोला कि थोड़ा सा ही ड्रक्स मिला, और कंटेनर उसे वहां नहीं मिला, पुलिस भी कंटेनर ढूण रही है, विदान्ता अब भी आप पर शक कर रहा है, समल के रहिएगा, एडविन मोजिस का नाम लेकर, कहता है, आप और आपके दोस्त, मुझ्तु के साथ ये खेल खेल रहे थे, और अब मेरे पास, वो कंटेनर नहीं है, ये बात जानने के बाद, एडविन मोजिस मुझे मारना चाहता है, और वो भी आपकी सहायता लेकर, आपको धमकी दिया, आपके उपर दबाव बनाया गया, कि कैसे भी प्रेशर में आकर, आप वो कंटेनर बाहर निकालें, अब आपके पीजे, सिर्फ एडविन मोजिस ही नहीं है, विदानता भी है, उन्हें टिप कौन देता है, आपके साथ रहने वाले आपकी लूग, उन्हें मालूम होए बिना ये काम, हो ही नहीं सकता है, बिशनिस में, मैरे पिता जी ने एक काम की सीख दी थी, आँख मून कर किसी पर भरुसा मत करो, बड़े से बड़े कारोबारी का अंद, उसके खास आदमी के घद्दारी के कारण ही होता है, दूआ करो, दुश्मनों से तो आप समल सकते हो, लेकिन दोस्तों के वार से भगवान ही आपको बचा सकता है, अब सचिता नंद को कुछ ना हो, मैं अपने भगवान से प्राथना करूँगा, मेरा दिल कहता है कि भगवान मेरी बात सुन लेंगे, अरे सच्ची भाई, सच्ची भाई आप यहां क्या कर रहा है, भाई आप उपर क्यों नहीं आए, किसका फोन था, कुछने मार्केटिंग वालों का था, बढ़ा, मोघे दिखा, क्या सच्ची भाई, आपको मुझे पर विश्वास नहीं, विश्वास नहीं है, चल दिखा, बढ़ा, मैं नहीं दिखाऊँगा, वो दॉन दिखा, सच्ची भाई, दिखा, सच्छी भई सच्छी भई आप इतने जिप क्यों करें हैं हमने आज तक कुछ छुपाया क्या आप से चुपकर तू हरे कर में चल भाग कर दो कि विष्णु और मनु से कहीं ज्यादा मैंने तुम लोगों पर वरोसा किया और तुम लोगों ने एडविन मोजिस के साथ मिलकर पीछे से वार किया सच्छी भाई मैंने इनके पैर पकड़े थे कि प्लीज ऐसा मत करो सच्छी भाई को पता चलेगा तो क्या सूचेंगे तब पहले हमें इसके बारे में कुछ नहीं पता था सच्छी भाई आर्या शेट्टी को छोड़ाने से कुछ दिन पहले ही मुत्तु ने हम सबसे ये बोला मनु की साथ साथ शेट्टी से ये डील हुई थी कि एडविन मोजिस का ड्रक्स एक कंटेनर में भरके शेट्टी वापस क कर देगा हम लालच में आगे थे सची भाई मुत्तु ने हमें धोखा दे दिया कंटेनर कहीं और चुपा दिया इस बीच जब उनकी डील हो रही थी तब वो एडविन मोजिस के पास पहुंच नहीं पाया और मुत्तु को पुलिस ने गोली मार दी उसके बाद केंटेनर के कि अब उसी कंटेनर के लिए वह बार-बार हमें फोन कर रहा है जब मुत्तु जिन्दा था भाई एडविन मोजिस के साथ तब भी हमारा कोई रिष्टा नहीं था अब तो मुत्तु भी मर गया यह सच बोल रहा है सची भाई मुत्तु के मरने के बाद वह हमें लगातार फो आज उसी के सजा मिल रही सची वह आप जाए यह गलती हमने किये सजा भी हमें ही मिलेगी उस दिन मनु को लाने के लिए हम लोगों ने एक लौरी मगाई थी उसी दिन मुझे शक हो गया था इसी लिए मैंने मुत्तू का पीछा किया और उस लौरी की तलाशी ली उस लौरी में करोणों की कीमत के ड्रक्स थे मेरा शक सही निकला मुझे लगा यह मामला एडविन मोजेज और शेटी के बीच का ही होगा तब तक मेरा शक तुम लोगों पर नहीं था कुछ भी हो मैं जानता था एक नेक दिन एडविन मोजेज इसके लिए बाहर निकले गाई और इसलिए मैंने मुत्तू की लौरी को दूसरी लौरी से बदल दिया एडविन मोजेज ने इस फोन पर दूबारा फोन किया था उसे पता है की कंटेनर मेरे पास है मुत्तू ने जितना पैसा मागा था उतने पैसे लेकर मैंने उसे यहां बुलाया वो जरूर आएगा लेकिन पैसे क्यों मांगे अगर पैसे नहीं मांगे तो उसे हम पर शक हो वो इसे ट्रैप समझ कर कभी नहीं आएगा है हडो वोबख समझ कर दो एए, हटटाए वेज़ जिसे पुवर बॉई कि वेज़ कोगा एए तेग तेखल कि तेखल एए झाल तॉवर जो च्मात्सको फड़ जड़ में भाइब जड़ एक टांव पर वाइब पर जड़ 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 को तो अड़ जड़ है कर दो तू हाक तू हम तू हाक! पुब कड़ करेंगे, करेंगे! किया वज करता है कर दो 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 कर कर दो अचैस अगर इन्हें अरेस्ट करके कोड में पहुचाता तो भी कोई सजा ने मिलती पैसे और पावर से वकील बाहर निकाल लेता और दुबारा यही धन्दा करते क्रिमिनल्स को स्पोट पर मारना धाट्स माइ पॉलिसी सच्ची भाई ना भागो गणी कर गव स्थ्चि कर दौत ब resonन्पोर ना ने खर तर तुर ने कान! खान! उठलाः सुखलाः खान! कान! है! अख्यभाय! अफ्यज़ कान्ट..... खान! नहीं बमेड़। देख्या। बहुत बड़ी गलति होुकई उगई। परिकर सच भाई देर हो गई अब कुछ नहीं हो सकता सजा में लिए हम भाई का साथ देना दोस्त का स्वता सबस्तर आइ तुझे लगा तुझे कोई कभी पहचान नहीं पाएगा अपने एहंकार में तुने उस ड्रग डीलर को मार कर अपना एक सामराज्य खड़ा किया एडविन मोजस का जूटा नाम इस्तिमाल किया ये तेरा सिर्फ अकेले का सामराज्य है अब इस खेल में तो खुद फसने वाला है तुने शेटी को मारने की तीन बार कोशिश की सारे ड्रग माफियास को अकेले मार देने वाला वेदानता है पियस एक एडविन मोजस को कैसे नहीं मार पा रहा है इस बात ने मुझे तुझ पर शक करने के लिए मजबूर किया फिर बड़ी चालाकी से तुने इसे हॉस्पिटल से बच निकलने दिया और तब मुझे यकीन हो गया मेरे रिष्टदारों का इस्तिमाल करके तुने मुझे अपने रास्ते पर लाने की नाकाम कोशिश की तेरी मौत को तुने खुद बुलाया है वेदानता मेरे परिवार ने जितनी भी तकलीफें उठाई है उससे ज़्यादा तकलीफें मैं तुझे पहुचाऊंगा याद रखना बाहर ड्रक से भरा कंटेनर तुझे चाहिए ना उसी के लिए तो आया है करोडों की कीमत की तेरी वो दौलत तेरे सामने ही आज जलके खाग हो जाएगी और तो अपनी आँखों से देखेगा सच्च मैं सच्च मैं तेरी स्टाइल है ना क्रिमिनल को स्पाट में मारने की यह अच्छी पारिसी है लेकिन यह मेरी पारिसी नहीं है जो मेरे लोगों को मारता है उसे मैं अपने हाथों से मारता हूँ सर शचीता नन का कॉल है पिक दुकॉल सर आपने जो काम बोला था वो हो गया लेकिन सर एडविन मोजिस को हम जिन्दा नहीं पकड़ पाए वेदान्ता आए पिस के हातों आज वो मारा गया भले ही वह मारा गया, पर हमारे लिए अच्छी खबर है लेकिन एक और बुरी खबर है सर एडविन मोजस की गोली से वेदानता सर भी मारे गए ओ, सुसेड एक डोर से बाद के रखा है भाई मेरे तूने ही हम सब को सर, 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 कैरेज में चोर है, सर आके फिर मिल जा अनो, सर जल्दी चलिए अनूमोल बाते अन्मोल चाहो कि भी मारे ख़ाव है हाँ जो संगी तेरी देखे भाईया खाब व्पूरे करो बहुत हुआ इस टिकनाता आट ही हो वापस ये वारा करो इस ख़टान के पिछ आप अपनी राज मी उबर वाद कर दो मैंने इसको बना दिया है लाइट भी डिप आर रही है